एक्सप्लेनेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मूवी स्टार्ट होती है और हम टोला नाम की एक लड़की को देखते हैं जो अपनी स्केट बोर्ड से कहीं जा रही थी। उसके बैग में उसका पेट ऑटन भी होता है, जो कि एक लिजर्ड था। इतने में वहाँ कुछ लोग गाड़ी में से निकलकर टोला को किडनैप करने के लिए आते हैं, लेकिन ऑटन टोला की गर्दन पर एक डिवाइस लगाकर उसके गिर्द एक शील्ड बना देता है, जिससे टोला प्रोटेक्ट हो जाती है। इसके बाद ऑटन उन आदमियों से फाइट करने के लिए आगे आता है और दो लोगों को मार के नीचे गिरा देता है, लेकिन बाकी लोग अपने वेपन्स निकाल लेते हैं। अब ऑटन अपना आईजा मोड ऑन करने की कोशिश करता है ताकि वो इन बदमाश लोगों से फाइट कर सके, लेकिन वो मोड ऑन करने में उसको दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। यहाँ हमें ये बात रिवील होती है कि ये सब एक डिजिटल सिमुलेशन है जो कि एक आदमी जिसका नाम टुंडे होता है वो परफॉर्म कर रहा था। टुंडे एक इंजीनियर होता है जो एक ऐसा रोबोट बनाना चाहता है जो उसकी हेल्प कर सके और उनकी कंट्री से क्राइम को खत्म कर सके, क्योंकि उनकी कंट्री में क्राइम रेट बहुत ज्यादा बढ़ रहा था। सीन चेंज होता है और हम टोला को देखते हैं जो उस वक्त सोकर उठती है। टोला चूँकि टुंडे की बेटी होती है इसलिए उसके रूम में तरह तरह के गैजेट्स मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से टोला एक पुरआसाइश जिंदगी गुजार रही थी। आज वो बहुत खुश थी क्योंकि आज उसके डैड उससे मिलने के लिए आने वाले थे, इसलिए वो बहुत सारी तैयारियां करती है। इसके बाद वो अपने डैड को लेने एयरपोर्ट चली जाती है। वो एयरपोर्ट पहुंचकर बहुत खुश दिखाई देती है। इतने में टुंडे भी वहां आ जाता है। अपने डैड को देखकर टोला भागती हुई उसके पास जाती है। उसे इस तरह अकेले भागते हुए देखकर उसके डैड उससे नाराज होते हैं और उस पर गुस्सा करने लगते हैं और वो उससे कहते हैं कि तुम्हें अकेले एयरपोर्ट नहीं आना चाहिए था। बहरहाल वो लोग घर की तरफ रवाना हो जाते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि कोई छुपकर उनकी जासूसी कर रहा है और वो जासूस जिसका नाम बॉडी होता है घर तक टुंडे का पीछा करता है। रास्ते में टुंडे रेडियो ऑन करता है जिस पर बच्चों के किडनैप होने की खबरें चल रही थीं, जिसे सुनकर टोला समझ जाती है कि उसके डैड उसको अकेले आने से क्यों मना कर रहे थे। ये सुनकर टोला अपने फादर से एक्सक्यूज करती है और उनसे कहती है कि आइंदा इस तरह बिल्कुल नहीं होगा। इसके बाद वो लोग घर पहुंच जाते हैं। घर पहुंचकर टुंडे एक जरूरी कॉल पर बात करने लगता है। टोला ने अपने डैड के लिए लड्डू बनाए होते हैं, लेकिन उसके डैड कॉल में इतने बिजी होते हैं कि वो टोला की तरफ देखते भी नहीं। लेकिन टोला लड्डू की प्लेट लेकर अपने डैड के सामने आ जाती है। उसके डैड उससे कहते हैं कि किसी अर्जेंट काम की वजह से वो आज उसके साथ नहीं रह सकेंगे, जिसे सुनकर टोला बहुत अपसेट हो जाती है। सीन चेंज होता है और हम एक लड़के कोल को देखते हैं। कोल टोला के घर में काम करता था और वो टोला का बहुत अच्छा दोस्त भी था। कोल को टोला का बर्थडे याद होता है, इसलिए वो साथ में खूब खेलते कूदते हैं, जिसकी वजह से टोला का मूड अच्छा हो जाता है। दूसरी तरफ हम टुंडे को देखते हैं जो कि ऑटन के आइजा मोड पर काम कर रहा था। मुसलसल कोशिश के बावजूद भी वो कामयाब नहीं हो पाता और वो ऑटन को ठीक तरह से ट्रांसफॉर्म नहीं कर पाता।
इतने में उसके पास उसके बॉस की कॉल आती है। उसका बॉस उसे जल्दी प्रोजेक्ट खत्म करने का कहते हैं। यहाँ पर टुंडे की सेक्रेटरी उसको मशवरा देती है कि बॉस को दिखाने से पहले ऑटन को एक दफा टेस्ट कर लिया जाए। ये सुनकर टुंडे ऑटन को टोला को दे देता है क्योंकि टोला को एक पेट की जरूरत थी। लेकिन वो ऑटन को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं होती क्योंकि वो एक लिजर्ड था और टोला एक डॉग को अपना पेट बनाना चाहती थी। सीन चेंज होता है और हम बॉडी के बचपन का सीन देखते हैं। वो लोग उस वक्त बहुत गरीब थे, उनके पास खाने पीने को भी कुछ नहीं था। बॉडी को ये बात बहुत बुरी लगती है कि उनके मुआशरे में कुछ लोग बहुत अमीर होते हैं और कुछ लोग बहुत गरीब, इसलिए बॉडी बड़े होकर अमीर लोगों के बच्चों को किडनैप करके उनसे तावान के पैसे लेने शुरू कर देता है और वो उन पैसों से कुछ पैसे अपने साथ काम करने वाले लोगों को भी दिया करता था। सीन चेंज होता है और हम टोला को देखते हैं जो कि कोल की बहुत अच्छी दोस्त बन जाती है। टोला को ये पता होता है कि आज उसके डैड रात में घर नहीं आएंगे, इसलिए वो कोल को खाने पर रोक लेती है। वो दोनों खूब खेलते हैं। सीन चेंज होता है और हम बॉडी को देखते हैं जिसको ये पता चल जाता है कि टुंडे एक बहुत बड़ी कंपनी में काम करता है और काफी मालदार भी है, इसलिए बॉडी टुंडे को अपना अगला टारगेट बनाने का फैसला करता है। शाम के वक्त टोला कोल के साथ खाना खा रही होती है कि वहाँ पर टुंडे आ जाता है। वो कोल को अपनी बेटी के साथ टेबल पर खाना खाते हुए देखकर बहुत गुस्सा होता है और उसे कहता है कि फौरन अपने काम पर लग जाओ। टोला अपने डैड को समझाने की कोशिश करती है लेकिन टुंडे टोला की कोई बात नहीं सुनता क्योंकि उसे लगता है कि कोल उसकी बेटी की मासूमियत का फायदा उठा रहा है। सीन चेंज होता है और हम कोल को देखते हैं जो कि घर जाने के लिए बस स्टैंड पर बस का वेट कर रहा था। इस दौरान बारिश भी शुरू हो जाती है। जब बस आती है तो सब लोग उसमें सवार होना स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन बारिश की वजह से बस वाला किराया डबल कर देता है। कोल ये सुनकर परेशान हो जाता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं थे, इसलिए वो पैदल ही अपने घर की तरफ निकल पड़ता है। रास्ते में उसके पास बॉडी का फोन आता है जो उसे फौरन मिलने का कहता है। बॉडी से उसकी मुलाकात उसकी मदर की वजह से होती है। कोल हमेशा से डॉक्टर बनना चाहता था लेकिन उनके पास स्टडी करने के लिए पैसे नहीं थे, तो उसकी मदर बॉडी से पैसे उधार ले लेती हैं। पैसे लेने के कुछ दिन के बाद कोल की मदर बीमार हो जाती हैं, जिसकी वजह से कोल को अपनी स्टडी छोड़कर काम करना पड़ता है क्योंकि उसे अपनी मॉम के इलाज और बॉडी का कर्ज लौटाने के लिए पैसों की सख्त जरूरत थी। कोल सोचता है कि बॉडी उससे उधार के पैसे मांगेगा, इसलिए वो कुछ पैसे जो उसने जमा किए थे लेकर बॉडी के अपार्टमेंट चला जाता है। लेकिन जब वो वहां पहुंचता है तो बॉडी उससे कहता है कि कर्ज लौटाने के लिए उसके पास इस महीने के एंड तक का टाइम है। क्योंकि बॉडी को मालूम था कि कोल टुंडे के घर में काम करता है, इसलिए वो कोल से इंफॉर्मेशन लेने लगता है और कहता है कि टोला को किडनैप करने में उसे उसकी मदद करनी होगी। कोल अपनी दोस्त को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, इसलिए वो बॉडी से पूछता है कि अगर वो टोला को किडनैप करवाता है तो टोला के साथ क्या मामला होगा। वो कोल से कहता है कि टोला को किडनैप करने के बाद वो उसके डैड से पैसे लेकर टोला को छोड़ देगा।
और वो कोल से मजीद कहता है कि अगर उसने टोला को किडनैप करने में उसकी मदद की तो वो उसकी मॉम के इलाज का खर्चा भी उठाएगा। कोल ये जानता था कि उसकी मॉम को इलाज की सख्त जरूरत है और उसके पास इतने पैसे भी नहीं है कि वो उनका इलाज करवा सके, इसलिए वो बॉडी की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। सीन चेंज होता है और हम टोला और कोल को देखते हैं। टोला कोल से सिटी के दूसरी तरफ जाने की बात करती है। कोल टोला को सिटी के दूसरी तरफ ले जाने की हामी भर लेता है। ये सुनकर टोला बहुत खुश होती है और वो लोग सिटी के दूसरी तरफ चले जाते हैं। कोल को ये नहीं मालूम होता कि उनके साथ ऑटन भी आ गया है, जो कि टोला की प्रोटेक्शन के लिए उनके साथ आ गया था, ताकि अगर टोला को कुछ हो तो वो टोला की प्रोटेक्शन कर सके। हालांकि वो जगह कुछ ज्यादा अच्छी नहीं होती, लेकिन फिर भी टोला बहुत खुश होती है और कोल को थैंक्स करती है कि उसकी वजह से उसने ये एक्सपीरियंस किया। ये सुनकर कोल बहुत उदास हो जाता है क्योंकि उसको पता होता है कि वो टोला को बुरे लोगों के हवाले कर देगा। फिर उसे टोला के साथ गुजारा हुआ वक्त याद आ जाता है कि टोला और वो कितने अच्छे दोस्त थे और उन्होंने आपस में कितना अच्छा टाइम स्पेंड किया। ये सुनकर वो अपना इरादा चेंज कर देता है और टोला को फौरन वहाँ से खड़े होने का कहता है। टोला को समझ नहीं आती कि अचानक कोल को क्या हो गया है। वो उसे लेकर घर की तरफ निकल पड़ता है। अभी वो कुछ दूर जाते हैं कि उन्हें रास्ते में बॉडी का एक साथी मिल जाता है, जिसे देखकर कोल टोला के सामने खड़ा हो जाता है। ये देखकर वो आदमी कोल को पकड़ लेता है। टोला उस आदमी पर अपने बैग से हमला कर देती है। ये सब कुछ ऑटन भी देख रहा था, लेकिन उसकी बैटरी लो हो जाती है, जिसकी वजह से वो टुंडे को एक सिग्नल भेजता है। टोला ये देखकर समझ जाती है कि उसे किडनैप करने की कोशिश की जा रही है, इसलिए वो वहाँ से भागने लगती है। भागते भागते वो कुछ दूर निकल आती है। वहाँ पहुंचकर वो एक लेडी से हेल्प मांगती है, लेकिन टोला को ये नहीं पता होता कि ये लेडी जिसका नाम हैप्पीनेस होता है बॉडी की एजेंट है। दूसरी तरफ टुंडे को जब सिग्नल मिलता है तो वो अपने घर के तमाम सीसीटीवी कैमरों को देखता है, लेकिन उसे टोला कहीं भी दिखाई नहीं देती। जिसके बाद उसके पास एक वीडियो आती है जिसमें वो टोला को देखता है। इसके बाद उसके पास एक होलोग्राम मैसेज भी आता है जिसमें उसे बताया जाता है कि टोला को किडनैप कर लिया गया है और अगले दो घंटों में 150 मिलियन के तावान का मुतालबा किया जाता है। सीन चेंज होता है और हम टोला को देखते हैं जो कि एक रूम में बेचैनी से टहल रही थी और सोच रही थी कि पता नहीं कोल किस हाल में होगा। इतने में वहाँ हैप्पीनेस आ जाती है और टोला को लेकर अपने बॉस के पास चली जाती है। बॉडी उससे कहता है कि तुम्हें देखभाल कर अपने दोस्त बनाने चाहिए। दूसरी तरफ कोल ये सोचकर परेशान होता है कि बॉडी उससे बदला लेने के लिए उसकी मॉम को तकलीफ देगा। सीन चेंज होता है। अब हम ऑटन को देखते हैं जो जमीन पर पड़ा होता है। उसको एक लड़की उठा लेती है। ऑटन उस लड़की की घड़ी से चार्जिंग स्टार्ट कर देता है। टुंडे बहुत परेशान होता है। वो होलोग्राम की पिक्चर पुलिस के पास लेकर जाता है, लेकिन उसकी कोई हेल्प नहीं करता। फिर वो अपने एक पुराने दोस्त के पास जाता है जो कि अब पुलिस में था। टुंडे उसे सारी बात बताता है। टुंडे उससे काफी अरसे के बाद मिला था और इस दौरान उसने उससे एक बार भी बात नहीं की थी।
जब उसका दोस्त ये सुनता है कि टुंडे अपने मतलब के लिए उसके पास आया है तो वो उससे नाराज हो जाता है और उसकी हेल्प करने से मना कर देता है और वहाँ से चला जाता है। अब टुंडे 150 मिलियन लेकर किडनैपर्स की कॉल का वेट करने लगता है। इसी दौरान उसके पास फिर एक होलोग्राम आता है जिसमें किडनैपर्स टुंडे से कहते हैं कि उन्हें पता चल गया है कि तुम पुलिस के पास गए थे, इसलिए अब तावान का रेट बढ़ जाएगा और तुम्हें 250 मिलियन देने होंगे। टुंडे उससे रिक्वेस्ट करता है कि उसके पास इतने पैसे नहीं हैं, लेकिन बॉडी को ये भी पता था कि टुंडे जिस कंपनी में काम करता है उस कंपनी में टुंडे के शेयर्स हैं, इसलिए बॉडी वो शेयर्स अपने नाम करने का कहता है। इसके साथ साथ वो ये धमकी भी देता है कि अगर उसने ऐसा नहीं किया तो वो टोला को जान से मार देगा। इसके साथ ही उसे ऑटन की तरफ से एक सिग्नल मिलता है और वो फौरन उस सिग्नल की तरफ रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ कोल को दिखाया जाता है जो कि छुपने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बॉडी का एक आदमी उसे ढूंढ लेता है और उस पर अटैक कर देता है, लेकिन खुशकिस्मती से कोल बच जाता है। अभी वो दूसरा अटैक करने ही वाला था कि वहाँ पर ऑटिन आ जाता है। ऑटिन कोल से पूछता है कि टोला कहाँ है। ये सुनकर कोल हैरान रह जाता है कि ये लिजर्ड बोल भी सकती है। यहाँ हमें ये पता चलता है कि ऑटिन एक ऐसा रोबोट है जिसमें सोचने, समझने और फैसला करने की सलाहियत मौजूद है और उसका काम टुंडे और उसकी फैमिली की प्रोटेक्शन करना होता है। कोल उसे कहता है कि उसे कुछ नहीं पता क्योंकि टोला को किडनैप कर लिया गया है। कोल उसे कहता है कि सिर्फ ये हमला आवर ही जानता है कि टोला कहाँ है। ये सुनकर ऑटन उस आदमी का पीछा करने लगता है। वो आदमी भागता हुआ एक फ्लाइंग कार में बैठ जाता है और वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन ऑटन अपनी जबान उस कार से चिपका कर उस कार पर चढ़ जाता है। इतने में टुंडे वहाँ पहुँच जाता है। वो कोल से ऑटन का पूछता है तो कोल उसे कहता है कि ऑटन उन लोगों की कार में चला गया है जिन लोगों ने टोला को किडनैप किया है। कोल अपनी हरकत पर बहुत शर्मिंदा होता है, इसलिए वो टुंडे को ये बता देता है कि उसने टोला की किडनैपिंग में बॉडी की मदद की थी। ये सुनकर टुंडे बहुत गुस्सा होता है, जिस पर कोल उसे कहता है कि अब वो टोला को रेस्क्यू करने में उसकी मदद करेगा। दूसरी तरफ वो आदमी अपने बॉस बॉडी के पास पहुंच जाता है और उसे सब कुछ बताता है कि वहाँ क्या क्या हुआ, लेकिन वो इस बात से बेखबर थे कि ऑटिन उनके साथ साथ यहाँ पहुँच गया है। जब टोला को ये बात पता चलती है कि उसे किडनैप करने में उसके दोस्त का हाथ है तो वो बहुत अपसेट हो जाती है। फिर जब टोला अपने रूम में जाती है तो उसके साथ ऑटिन भी उसके रूम में आ जाता है और वो टोला से बात करने लगता है। बोलती हुई लिजर्ड को देखकर टोला डर जाती है और जोर जोर से चिल्लाने लगती है। उस वक्त वहाँ पर हैप्पीनेस आ जाती है और उससे चीखने की वजह पूछती है। टोला उसे झूठ बताती है कि वो चूहा देखकर डर गई थी। हैप्पीनेस के जाने के बाद ऑटन टोला से बात करने लगता है और उसे कहता है कि उसकी बैटरी लो हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी वो उससे बात कर सकता है और टोला की हेल्प करने के लिए उसे आइजा मोड में जाना पड़ेगा, लेकिन आइजा मोड में जाने के लिए उसे चार्जिंग की जरूरत है। दूसरी तरफ ऑटन को ट्रेस करते हुए टुंडे और कोल भी वहां पहुंच जाते हैं जहां पर टोला को रखा गया था, लेकिन वहां पर बहुत सारे बदमाश होते हैं और टुंडे को ये अच्छी तरह मालूम था कि वो इतने सारे लोगों का अकेले मुकाबला नहीं कर सकता। फिर कोल उसे बताता है कि उसकी मॉम ने बॉडी जैसे बदमाशों से निपटने के लिए उसे बहुत कुछ सिखाया है, इसलिए वो हमेशा बॉडी की हर बात रिकॉर्ड करता था। और वो फिर टुंडे को बताता है कि उसके पास बॉडी की वो रिकॉर्डिंग मौजूद है जिसमें उसने टोला को किडनैप करने की साजिश की थी। ये सुनकर टुंडे बहुत खुश होता है और वो ये रिकॉर्डिंग बॉडी को भेजकर कहता है कि अगर उसने टोला को नहीं छोड़ा तो वो ये रिकॉर्डिंग पुलिस के हवाले कर देगा। ये सुनकर बॉडी को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसका सारा प्लान खराब हो गया था। इसके बाद बॉडी ये देखता है कि टुंडे और कोल दोनों बाहर ही खड़े हैं। बॉडी टुंडे को कॉल करके उसे बिजी रखने की कोशिश करता है। इतने में बॉडी के बदमाश कोल और टुंडे को पकड़ कर ले आते हैं और उन दोनों को बंद कर देते हैं। कोल को टोला के साथ बंद कर दिया जाता है, लेकिन टोला उससे कोई बात नहीं करती और उस पर अपनी नाराजगी का इजहार करती है। कोल उसे समझाने की कोशिश करता है कि उसने जो कुछ भी किया अपनी मॉम को बचाने के लिए किया, क्योंकि उसकी मॉम बहुत बीमार है और उन्हें इलाज की जरूरत है। इस पर टोला कहती है कि अपनी मॉम की हेल्प करने के लिए उसके पास और दूसरे रास्ते भी थे। कोल टोला से कहता है कि हम जैसे गरीब लोगों को जिंदा रहने के लिए बहुत फाइट करनी पड़ती है, जिसका अंदाजा वो कभी नहीं कर सकती और ना ही वो ये समझ सकती है कि उस पर इस वक्त क्या बीत रही है। इसके बाद कोल की नजर ऑटिन पर पड़ती है। ऑटिन को देखकर कोल समझ जाता है कि उसकी बैटरी लो हो गई है। दूसरी तरफ बॉडी टुंडे के पास जाता है जिसे उन्होंने हाथ पैर बांध कर रखा हुआ था। बॉडी के पास पैसों वाला बैग भी होता है जो टुंडे अपने साथ कार में लेकर आता है। टुंडे उसे कहता है कि तुम्हें जो चाहिए था वो तुम्हें मिल गया है, अब तुम हमें छोड़ दो। लेकिन बॉडी को अभी उससे और बहुत कुछ लेना था। वो टुंडे से कहता है कि उसे उसकी कंपनी के सब एम्प्लॉय और सब क्लाइंट्स की डिटेल्स चाहिए, जिस पर टुंडे कहता है कि ऐसा करना इम्पॉसिबल है क्योंकि ऐसा करने के लिए उसे कंपनी के सर्वर को हैक करना होगा। फिर वो सब टुंडे के घर जाते हैं क्योंकि सिर्फ वही जगह थी जहां से कंपनी के सर्वर को हैक किया जा सकता था। बॉडी और टुंडे ऑफिस में चले जाते हैं। कोल को टोला के साथ उसके रूम में बंद कर दिया जाता है। कोल उसे कहता है कि उसे किसी भी तरह ऑटन को चार्ज करना होगा। टोला उसे बताती है कि चार्जर तो सिर्फ उसके फादर के ऑफिस में है। ऑफिस से चार्जर लाने के लिए टोला रोने की एक्टिंग करना स्टार्ट कर देती है, जिसके बाद कुछ लोग उसे उसके डैड के पास ले जाते हैं। टोला ऑफिस में जाकर खामोश हो जाती है और बातों बातों में चुपके से चार्जर उठा लेती है और फिर वो टॉयलेट का बहाना बनाकर वहाँ से चली जाती है। इसके बाद कोल और टोला मिलकर बॉडी के एक आदमी को बेहोश कर देते हैं क्योंकि उस आदमी ने उनका प्लान सुन लिया था। फिर वो दोनों ऑटन को चार्ज करना स्टार्ट करते हैं, लेकिन तभी वहाँ पर हैप्पीनेस आ जाती है और वो टोला पर अटैक करने ही वाली थी कि वहाँ ऑटन आ जाता है, जो कि अब पूरी तरह चार्ज हो गया था और वो टोला को बचाने के लिए आइजा मोड में चला जाता है। इसके बाद वो हैप्पीनेस से फाइट करने लगता है। फाइट के दौरान हैप्पीनेस को इस बात का अंदाजा होता है कि वो ऑटन से नहीं जीत सकती। फिर वहाँ पर बॉडी के दूसरे बदमाश भी आ जाते हैं जो हैप्पीनेस को उठा कर ले जाते हैं। सीन चेंज होता है और हम टोला को देखते हैं जो भागती हुई अपने डैड के रूम में जा रही होती है। जब वो अपने डैड के रूम में पहुंचती है तो वो देखती है कि बॉडी उसके डैड को मार रहा है, क्योंकि टुंडे बहुत वक्त लेने के बावजूद भी सर्वर को हैक नहीं कर सका था। अब टोला अपने स्मार्ट लेंस की मदद से बॉडी की सारी बातें रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देती है। बॉडी उसे बताता है कि वो किस तरह लोगों के बच्चों को किडनैप करके उनसे पैसे वसूल करता है। ये रिकॉर्डिंग टोला इंटरनेट पर डाल देती है। देखते ही देखते ये वीडियो वायरल हो जाती है और पुलिस के पास भी ये वीडियो चली जाती है। इसके बाद पुलिस भी टुंडे के घर के बाहर आ जाती है। बॉडी ये देखकर वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन ऑटन उसे बांध देता है। इस तरह पुलिस बॉडी को पकड़ कर ले जाती है। सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि कोल और टोला दोबारा से आपस में फ्रेंड्स बन गए हैं और टुंडे कोल से उसकी पढ़ाई और उसकी मॉम के इलाज का वादा करता है। इसके साथ ही ये ब्यूटीफुल मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एक्सप्लेनेशन। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशंस पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.